BJP प्रवक्ता Nupur Sharma को मोहम्मद पैगंबर पर टिप्पणी करना भारी पड़ गया। टीवी चैनल पर पैगंबर साहब पर Nupur Sharma ने विवादित बयान दिया था, जिसके बाद हंगामा शुरू हो गया। यूपी में तो बयान ने सीएम योगी आदित्यनाथ की मुश्किलें बढ़ा दी थी। इस बीच मुस्लिम संगठन भी लगातार BJP से Nupur Sharma के खिलाफ एक्शन की मांग कर रहा था। तो क्या एक्शन लिया है BJP ने Nupur Sharma के खिलाफ, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
BJP प्रवक्ता Nupur Sharma के एक बयान ने BJP की मुसीबत बढ़ा दी थी। टीवी चैनल पर इस्लाम के संस्थापना नुपुर को भारी पड़ गया है। BJP ने प्रवक्ता Nupur Sharma को पार्टी से निलंबित कर दिया है। इसके बाद कई दिन बीत जाने के बाद आज BJP ने एक्शन लेते हुए Nupur Sharma को पार्टी से सस्पेंड कर दिया है। पार्टी की ओर से कहा गया है कि हम सभी धर्मों और उनके पूज्यों का सम्मान करते हैं। BJP के राष्ट्रीय महासचिव अरुण सिंह ने एक प्रेस लेटर जारी करके ये बयान दिया है। BJP ने Nupur Sharma के अलावा दिल्ली प्रदेश प्रवक्ता Naveen Jindal पर भी कार्रवाई की है। Naveen Jindal को भी पार्टी से सस्पेंड कर दिया है। नुपुर के बयान का समर्थन करते हुए जिंदल ने ट्वीट किया था। आपको बता दें कि नुपुर के बयान के बाद मुस्लिम संगठन लगातार नुपुर के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे थे। तो वहीं Nupur Sharma के बयान पर राजस्थान के बूंदी के मौलाना मुफ्ती नदीम ने कहा कि जो पैगंबर साहब के खिलाफ बयान देगा उसकी आंखें नोच लेंगे। डीएम ऑफिस के बाहर लोगों को संबोधित करते हुए नदीम ने कहा कि अगर पैगंबर साहब के खिलाफ बयान देना कानूनन सही है तो हम उस कानून का विरोध करते हैं। आपको बता दें कि एक न्यूज डिबेट में BJP प्रवक्ता Nupur Sharma ने इस्लाम के संस्था का मुस्लिम समुदाय लगातार विरोध कर रहा है। पिछले दिनों शर्मा ने बयान जारी करके कहा था कि उनके बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है। Nupur Sharma पर महाराष्ट्र समेत कई राज्यों में कई मुकदमे भी दर्ज हुए हैं। नुपुर के बयान ने यूपी BJP की मुश्किलें ज्यादा बढ़ा दी थी। तो वहीं कानपुर में हुआ टकराव भी नुपुर के बयान का नतीजा था। लेकिन आज BJP ने बड़ा एक्शन लेते हुए नुपुर को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया है। db live ki report.